जब तुम बहुत दर्द में थे, मुझे पुकार रहे थे कि बाबा कहाँ हो, मैं तुम्हारे पास ही था, तुम्हें दिलासा दे रहा था कि घबरा मत मेरे बच्चे, मैं तेरे साथ हूँ, सब कुछ ठीक हो जाएगा। पर ना तो तुम मुझे सुन पा रहे थे, ना ही मुझे महसूस कर रहे थे, क्योंकि तुम्हारे और मेरे बीच मोटे मोटे पर्दे थे। तुम पूछोगे कि बाबा कौन से पर्दे? मेरे बच्चे, जो ये पांच इंद्रियां हैं ना, जब ये तुम्हारे स्वामी बन जाती हैं तो तुम्हारे मन में अहंकार, क्रोध, ईर्ष्या, द्वेष जैसे मोटे मोटे पर्दे लेकर आती हैं। ये पर्दे मुझे तुमसे नहीं मिलने देते। मैं तुम्हारे इन पर्दों को हटाना चाहता हूँ, तुमसे मिलना चाहता हूँ। फैसला तुम्हारे हाथ में होता है। जब तुम इन इंद्रियों को अपने वश में कर लेते हो तो ये तुम्हारे अंदर प्रेम, करुणा, दया की भावना लेकर आती हैं और फिर तुम मुझ तक पहुंच जाते हो। इन इंद्रियों के बंधन से निकलो मेरे बच्चे, परमात्मा के नजदीक जाओ। परमात्मा की भक्ति में बहुत आनंद है। इस कर्म प्रधान शरीर की जो रचना है ना, बहुत अधिक मिलावटी और गुजलादार है। इसे तुम्हें ईश्वर और महापुरुषों के संग से सुलझाना है, निरंतर नाम जाप करना है। जैसे एक पात रोजाना इस्तेमाल होता है और रोजाना तुम उसे साफ करते हो। कभी जूठे बर्तन में खाना नहीं पकाया जाता, ना खाया जाता है, ना परोसा जाता है। उसी तरह तुम्हारा मन नाम जाप के बाद भी मलिन हो जाता है, उसे निरंतर साफ करना होता है। जाप से, साधना से। साधना का ये मतलब नहीं कि तुम एक स्थान पर बैठकर नाम जपो, बल्कि अपने सत्व गुण से अपनी इच्छाओं, वाणी और व्यवहार पर लगाम लगाओ। शुभ कर्म या सत्कर्म करते हुए जीवन निर्वाह करना असली जीवित होने का प्रमाण है। जब तुम इन इंद्रियों के वश में हो जाते हो ना, तो मैं तुम्हें आवाज देता हूं। मैं बहुत दुखी होता हूं। जैसे तुम्हारे घर में पिता, अगर बच्चा सही राह पर नहीं चल रहा, पिता बहुत दुखी होता है, बच्चे को सुधारने की कोशिश करता है। अगर बच्चा पिता की बात मान लेता है, अच्छे रास्ते पर चल जाता है, तो मंजिल तक पहुंच जाता है और पिता भी बहुत खुश होता है। पर जब बच्चा बात नहीं मानता, गलत रास्ते पर होता है, पिता बहुत दुखी होता है, बहुत दुखी। ऐसे ही मैं तुम्हारा जगत पिता हूँ, मैं बहुत दुखी होता हूँ। मैं अपने बच्चों को सही राह पर देखना चाहता हूँ। मेरे बच्चों, तुम सही राह पर चलो ताकि तुम्हारा और मेरा मिलना आसानी से हो सके। मैं अपने हर बच्चे से मिलना चाहता हूँ।